साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो कैसे हो आप लोग दोस्तों, ये क्लास बीएड फर्स्ट ईयर के पेपर थर्ड की है, जिसमें आज हम जानेंगे शैक्षिक तकनीकी या Educational Technology और शिक्षण तकनीकी या teaching technology में डिफरेंस क्या है या अंतर क्या है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए क्लास को स्टार्ट करते हैं। जानेंगे शैक्षिक तकनीकी और शिक्षण तकनीकी में अंतर। देखिएगा, शैक्षिक तकनीकी और शिक्षण तकनीकी में सबसे पहले जानेंगे प्रवर्तक कौन कौन से हैं। तो शैक्षिक तकनीकी के प्रवर्तक ए क्रॉक सिडनी और ई ई हैडन महोदय थे, जबकि शिक्षण तकनीकी के प्रवर्तक हर्बर्ट मॉरिसन, हंट ग्लेजर ये सारे लोग थे। अगला है शैक्षिक तकनीकी का अर्थ अगर जानेंगे तो शैक्षिक तकनीकी का अर्थ मनुष्य की सीखने की क्रियाओं और परिस्थितियों को क्रमबद्ध और वैज्ञानिक रूप प्रदान करना है, जबकि शिक्षण तकनीकी का अर्थ जो है वो शिक्षण को वैज्ञानिक क्रम में प्रभावशाली बनाने की एक नवीन या एक नई प्रक्रिया है। आगे देखिएगा, उद्देश्य देखेंगे तो शैक्षिक तकनीकी का उद्देश्य शिक्षा में नवीन प्रवृत्तियों का विकास करना है, जबकि शिक्षण तकनीकी का उद्देश्य शिक्षण प्रक्रिया को वैज्ञानिक रूप देकर प्रभावशाली बनाना है। आगे देखिएगा, यहाँ पर देखें शिक्षण आधार क्या है। तो शैक्षिक तकनीकी में शिक्षण आधार दार्शनिक, मनोवैज्ञानिक, वैज्ञानिक और सामाजिक होता है और शिक्षण तकनीकी का आधार दार्शनिक तथा मनोवैज्ञानिक होता है। क्षेत्र क्या है तो शैक्षिक तकनीकी का विस्तृत और व्यापक क्षेत्र है, जबकि शिक्षण तकनीकी का क्षेत्र सीमित और विशिष्ट क्षेत्र की ओर संकेत करता है। विषय वस्तु क्या है तो शैक्षिक तकनीकी का विषय वस्तु व्यवहार तकनीकी, अनुदेशन तकनीकी और अनुदेशन के प्रारूप, जबकि शिक्षण तकनीकी में देखिएगा तो शिक्षण का नियोजन, व्यवस्था, अग्रसर और नियंत्रण करना ये विषय वस्तु है। विशेषताएं क्या है तो शैक्षिक तकनीकी की विशेषता है ज्ञान को संचित करना और इसका प्रसार करना, जबकि शिक्षण तकनीकी का जो विशेषता है तो शिक्षण को सार्थक बनाना, अंतःक्रिया पर बल देना तथा शिक्षण के तीनों पक्षों पर बल देना। तो ये आपने बहुत ही कम शब्दों में शैक्षिक तकनीकी और शिक्षण तकनीकी का अंतर यहाँ पर समझा है। तो आपको अगर ये क्लास अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही कम शब्दों में और बहुत ही कम समय में यहाँ पर हमने फटाक से इस टॉपिक को कवर किया है। तो आपको ये क्लास पसंद आएगी तो आप सभी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।